जिस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा हाई होता है और या फिर जो लिक्विड या फिर जो मिक्सचर्स बहुत जल्दी डिकम्पोज हो जाते हैं, उनके लिए हम लोग यूज करते हैं डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर। दोनों को अलग करना है। ऑर्गेनिक जो सॉल्वेंट, ऑर्गेनिक जो कंपाउंड होता है उसकी बॉन्डिंग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में बहुत अच्छा होता है। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट मतलब एसीटोन हो गया, बेंजीन हो गया।
क्योंकि
बच्चा हम इसमें कुछ क्रोमेटोग्राफी देखने वाले, और आपने सुना होगा कि chromatography one of the most important topic होता है। तो चलो हम जरा भी टाइम वेस्ट न करते बच्चा आज आप अपना पार्ट नंबर फोर स्टार्ट कर। हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? I think आप अपनी लाइफ में बहुत ही मस्त होंगे और A2zpracticals को जरूर वॉच आउट कर रहे होंगे। सो बच्चों, मैं आपको बता दूं कि मैंने आपका चैप्टर नंबर थ्री जो कि 11th chemistry का है, basic analytical techniques के तीन पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए। सो बच्चा आज मैं जो पार्ट नंबर फोर लेकर आया हूं ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, क्योंकि बच्चा हम इसमें कुछ क्रोमेटोग्राफी देखने वाले, और आपने सुना होगा कि chromatography one of the most important topic होता है। तो चलो हम जरा भी टाइम वेस्ट न करते बच्चा आज आप अपना पार्ट नंबर फोर स्टार्ट करते हैं और इस चैप्टर्स को हम बच्चे बहुत ही मजे से पढ़ रहे हैं। अगर आप नए हो इस वीडियो पे तो प्लीज वन टू थ्री पार्ट जरूर देखिएगा, और इस चैप्टर्स में तो आपको मजा आने ही वाला है, इस पार्ट्स में आपको मजा आने वाला है। और ये आपका part number four, chapter number eleven, basic to analytical chemistry, analytical technique. Sorry, तो आज का हमारा टॉपिक है, पहला टॉपिक है डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर। ठीक है, क्या टॉपिक है? Distillation under reduced pressure. तो बच्चा ये डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर क्यों करते हैं, प्रेशर क्यों कम करते हैं? डिस्टिलेशन भी तो करेंगे लेकिन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर क्यों करते हैं? तो ध्यान से सुनिएगा बच्चा, ये आपको डेफिनेशन में मिल जाएगा। तो बच्चा इसमें एक क्या होता है कि जो आपका लिक्विड होता है ना, जिसको जो मिक्सचर होता है, जिसको आपको बॉइल करना है, जिसको आप डिस्टिल, जिसको आपको डिस्टिलेशन करना है, जिसको प्योर बनाना है, उसका बॉइलिंग पॉइंट ना हाई होता है। अगर हाई बॉइलिंग पॉइंट्स को बहुत ज्यादा हाई होता है, तो अगर बहुत ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट्स को अगर हम लोग उस बॉइलिंग पॉइंट्स तक लिक्विड को हीट करने गए तो हो सकता है उसका डिकम्पोजिशन हो जाए। हो सकता है क्या हो जाए उस लिक्विड का डिकम्पोजिशन, मतलब वो मिक्सचर हो सकता है टूट जाए, डिकम्पोज हो जाए, ठीक है, अलग अलग चीजों में डिवाइड हो जाए, तो हमें हमारा प्योर लिक्विड तो मिलेगा नहीं। सो that's why हम यहाँ पे यूज करते हैं रिड्यूस्ड प्रेशर। मतलब डिस्टिलेशन तो हम करेंगे लेकिन प्रेशर क्या कर देंगे बच्चा, उसका रिड्यूस कर देंगे। कैसे प्रेशर रिड्यूस करेंगे, क्या करेंगे, सब कुछ हम देखेंगे। बस आपका ध्यान बिल्कुल मेरे ऊपर होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बहुत ही बेस्ट वे में पढ़ा के और लिखा के दोनों देता हूं, ताकि आपके बोर्ड के एग्जाम में भी अच्छे मार्क्स आ सके। ठीक है बच्चा, चलो देखते हैं डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर का पहला डेफिनेशन क्या है। तो बच्चा डेफिनेशन देख लीजिए, the liquids having very high boiling points और those which decompose on the heatings are purified by carrying out distillation under reduced pressure. जिस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा हाई होता है और या फिर जो लिक्विड या फिर जो मिक्सचर्स बहुत जल्दी डिकम्पोज हो जाते हैं, उनके लिए हम लोग यूज करते हैं डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर। आपको असेंबली बिल्कुल सेम रखना है, जैसे मैंने पहले वाले लेक्चर्स में बताया है, सिंपल डिस्टिलेशन की जो असेंबली वही रखना है। बस इसमें एक छोटा सा आपको काम करना है कि जो आपका ये है, अ, एक मिनट, जो आपका एडेप्टर है, ठीक है, जैसे ध्यान दीजिएगा, जो आपका ये एडेप्टर है ना बच्चा, इस एडेप्टर में, इस एडेप्टर में आपका लगा होता है वैक्यूम पंप। इस एडेप्टर में आपका क्या लगा होता है, वैक्यूम पंप। ओके, नहीं नहीं ये एडेप्टर नहीं है, एक मिनट, एडेप्टर यहाँ पे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट बच्चा, ठीक है, चलो, ये जो आपका एडेप्टर होता है ना, ये एडेप्टर, ये एडेप्टर में बस आपका लगा होता है वैक्यूम पंप, बाकी सब कुछ सेम होता है। यहाँ पे क्या लगा होता है, वैक्यूम पंप। ओके, यहाँ पे क्या लगा रहेगा, that is is connected to what, vacuum pump, vacuum pump. बस इतना आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखो ये वैक्यूम पंप क्या करता है, सब कुछ सेम वैसे होगा। मैंने यहाँ पे मिक्सचर लिया जिसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है या फिर जो जल्दी डिकम्पोज हो जाता है वो लिया, और यहाँ पे बर्नर्स को मैंने ऑन किया, ठीक है, फिलहाल ये लैंप है, ऑन किया, और जैसे ये हीट होना शुरू होगा तो इसकी क्या होगी, इसकी बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है तो टेम्परेचर बहुत तेज राइज करना शुरू करेगा, और बेटा टेम्परेचर बहुत तेज राइज करना अगर शुरू करेगा तो हो सकता है ये आपका लिक्विड डिकम्पोज हो जाए, तो हमें यहाँ पे प्योर फॉर्म में नहीं मिल पाएगा। तो क्या करते हैं, तुरंत हम वैक्यूम को ऑन करते हैं। अब वैक्यूम को ऑन करेंगे तो क्या हो जाएगा, सो बच्चा जिससे आप वैक्यूम को ऑन करोगे वैसे आप समझ सकते हो कि हमारे ऊपर भी कुछ ना कुछ एटमोस्फेरिक प्रेशर लगते रहता है, कुछ ना कुछ दबाव है हमारे ऊपर, तो वैसे इस लिक्विड्स के ऊपर भी कुछ ना कुछ एटमोस्फेरिक प्रेशर लगा हुआ जो इस लिक्विड के मॉलिक्यूल्स को रैंडम मोशन उड़ने से रोक रहा है, ठीक है। सो, जिससे आप वैक्यूम चालू करते हो बच्चा, जैसे ही आप वैक्यूम चालू करते हो, सो what will happen, होता क्या है यहाँ पे, तो ये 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 वैक्यूम क्या करता है, यहाँ पे जो इस लिक्विड के ऊपर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, ठीक है, लिक्विड के ऊपर जो एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, ये सारा ये वैक्यूम खींच लेता है। और अगर मान लो इस, इस लिक्विड का टेम्परेचर मान लो है 70 डिग्री, कितना है, 70 तो नहीं होता, बहुत ही हाई वाले हम यूज करते हैं इस पे, मान लो इसका जो टेम्परेचर है वो 600 डिग्री है, कितना है, 600 डिग्री है। तो अब मैंने वैक्यूम के थ्रू क्या किया है बच्चा, मैंने वैक्यूम के थ्रू सारा यहाँ से प्रेशर निकाल लिया है, अभी लिक्विड के ऊपर कोई प्रेशर नहीं पड़ रहा है, तो इस लिक्विड को ना हमें 600 डिग्री हीट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसके ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम लग रहा है। तो that's why 600 की जगह पे अगर हम इसको, अगर हम इसको बच्चा, ठीक है, 500 डिग्री भी हीट करेंगे ना तो ये सारा लिक्विड हमें मिल जाएगा। 500 डिग्री भी अगर हमने हीट किया तो ये, ये जो इसमें मिक्सचर होगा, जो प्योर फॉर्म रहेगा, वो फटाफट क्या हो जाएगा, वो फटाफट गैस बन के उठने लगेगा और यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से इस कलेक्टर में क्या हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा। इस कलेक्टर में क्या हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा। इसी को बोलते हैं distillation under reduced pressure. I think बच्चा मैंने बहुत ही मस्त वे में आपको ये सिखा के दिया है। तो कैसे याद रखोगे, जिस भी लिक्विड का, जिस भी मिक्सचर का बॉइलिंग पॉइंट या फिर बहुत ज्यादा या फिर वो जल्दी डिकम्पोज हो जाता, तो ऐसे के लिए हम लोग क्या करते हैं, distillation under reduced pressure. Assembly सब कुछ सेम है, बताया असेंबली के बारे में प्रीवियस लेक्चर में। आपका कंडेंसर, यहाँ पे दो वॉल होते हैं, इनलेट वॉल, ठीक है, ये आउटलेट होता है, यहाँ से वाटर आता है, ठीक है, यहाँ से वाटर जाता है। उसके बाद क्या होगा, जैसे आप इसको हीट करोगे तो ये हीट होगा तो ये कैसा स्टीम बनना शुरू होगा, ठीक है, जैसे स्टीम आएगा यहाँ पे कूल हो जाएगा क्योंकि यहाँ से वाटर आ रहा है और यहाँ से वाटर निकल जा रहा है। इस पाइप में से लिक्विड एंट्री कर देगा यहाँ पे। ये तो सिंपल डिस्टिलेशन का प्रोसेस था, लेकिन ये लिक्विड्स क्या है, इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है, दैट्स वाई हम लोग क्या लगाते हैं, वैक्यूम लगाते हैं। वैक्यूम सारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ का खींच लेता है। सो दैट्स वाई जैसे ये स्टीम बनना शुरू होता है, ठीक है, तो अगर ये इसका 600 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है तो ये 500 में क्या होगा, स्टीम बनना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और ये स्टीम को यहाँ पे क्या कर लिया जाता है, कलेक्ट कर लिया जाता है। इसी को बोलते हैं डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर, ठीक है। इसी के अंदर हम लोग क्या करते हैं, किसी भी मिक्सचर्स को जो लिक्विड्स है उसको प्योर, प्योर फॉर्म में हम क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं विदाउट डिकम्पोजिशन, विदाउट डिकम्पोजिशन। तो बच्चा मजा आ रहा है ना, तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि एक टीचर्स को ना ऐसे कॉन्सेप्ट देने के लिए बहुत मजा आता है, ठीक है। लेकिन अगर आपका सपोर्ट रहेगा तब ये चीजें पॉसिबल है, ओके। चलो ठीक है, हम, हम, हम अब मैंने क्या बोला था कि मैंने आपको कंसेप्ट तो समझा दिया, पर लिखा के कौन देगा, मैं हूं ना यहाँ पे लिखा के देने के लिए, तो आपको डरने की जरूरत नहीं। चलो फटाफट बुक खोलिए और अपने पॉइंट्स को नोट डाउन करना शुरू कर दी-, कर दीजिए। हेडिंग डालिए डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर। और पहला पॉइंट यहाँ पे आता है कि डिस्टिलेशन ये क्यों करते हैं, क्योंकि liquid having very high boiling point on which on decompose, इसका डिकम्पोजिशन भी बहुत तेज होता है, तो ऐसे लिक्विड्स को प्यूरिफाई करने के लिए बच्चा डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा point, in this method liquid is made to boil at at temperature which is below the normal temperature, ठीक है, and reducing the pressure on the surface of the liquid. Liquid का जितना भी बॉइलिंग पॉइंट्स हमें उतना हीट करने की जरूरत नहीं, उसके बॉइलिंग पॉइंट्स के बिल्कुल नीचे हम हीट करेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग इसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर को क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया थ्रू वैक्यूम, ओके। चलो अगला पॉइंट देखो, the pressure is reduce using the water pump और वैक्यूम पंप। मैंने वैक्यूम पंप लिया था जिसकी वजह से उस लिक्विड का, उस लिक्विड का बच्चा जो लिक्विड था हमारे, अ, इसमें राउंड बॉटम फ्लास्क में, उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या कर दिया था, रिड्यूस कर दिया था, ठीक है। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट ये जलता हुआ पॉइंट यहाँ पे आ गया। In soap industry the glycerol is separated from soap by using distillation under reduced pressure. देखो सोप इंडस्ट्री में जब सोप वगैरह बनाते हैं तो वहां पे ग्लिसरॉल भी बनता है, ठीक है। अब उस ग्लिसरॉल को हमें निकालना पड़ता है और ग्लिसरॉल को अगर आप हीट करने गए तो हो सकता है आपका सोप खराब हो जाए, क्योंकि ग्लिसरॉल का बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है। तो हम क्या करते हैं, हम डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर लगाते हैं, सारा प्रेशर निकाल लेते हैं थ्रू वैक्यूम, और ग्लिसरॉल को बाद में क्या करते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर पर भी कलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये इंडस्ट्री में यूज होने वाला one of the most important topic है बच्चा, ठीक है। मजे से पढ़िए, मजे से करिए और मजे से एग्जाम में लिखिए। चलो आगे देखते हैं अगला टॉपिक्स। अगला टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन। अब ये सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड क्या है, ठीक है। सॉल्वेंट को हम एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे, निकालेंगे कैसे अगर हमारे किसी, अ, सॉल्वेंट में कुछ मिक्स हो गया है अब, और उस सॉल्वेंट्स को हमें निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे। तो this method is use for solvent extraction method. मान लो हमारे वाटर में, हमारे वाटर में नमक मिक्स हो गया, सॉल्ट मिक्स हो गया। अब उस सॉल्वेंट्स को आप निकालोगे कैसे, उस वाटर को प्योर फॉर्म में कैसे निकालोगे, नमक को प्योर फॉर्म में कैसे निकालोगे, ठीक है। तो इसके लिए हम यूज करेंगे सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड, ठीक है। चलो देखते हैं सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड्स, अ, में क्या होता है। तो ध्यान से देखिएगा बच्चा, सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड कैसे करते हैं, ठीक है। मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, लेकिन पहले बस आप ये कॉन्सेप्ट समझ लिए। देखो सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड में यहाँ पे हम बेसिकली क्या करने वाले हैं कि हमारे पास ना जब हम मेडिसिन, दवाइयां, ये सारी चीजें जब कभी भी बनाते हैं इंडस्ट्री में, फिर कोई भी चीजें बनाते हैं, तो वहां पे जो हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होता है ना, क्योंकि हम वाटर वगैरह भी मिक्स करेंगे तो वो वाटर में मिक्स हो जाता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अपने वाटर को निकालना है, और उस ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को भी निकालना है, अदरवाइज वो वाटर हमारा इम्प्योर रहेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड यूज करेंगे। अब इस मेथड्स में होता क्या है, तो मान लो आपके एक्वस सॉल्यूशन में, ध्यान से सुनो, आपके एक्वस सॉल्यूशन में वाटर के अंदर आपका ऑर्गेनिक मटेरियल मिक्स हो गया है, ऑर्गेनिक मटेरियल क्या हो गया है, मिक्स हो गया है, ठीक है। अब ये जो ऑर्गेनिक मटेरियल होता है ना, ये वाटर के साथ में उतना अच्छा बॉन्ड नहीं बनाता है, तो पर भी ये एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के साथ में ना थोड़ा थोड़ा इसमें क्या करते हैं, इसके साथ बॉन्ड बना के ना इससे जुड़े रहते हैं। कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे अल्डिहाइड हो सकता है, एसीटोन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इसके साथ में जुड़े हुए रहते। तो फिर ये डिसॉल्व किसमें होते हैं अच्छे से, तो अगर बेटा आपके पास ऑर्गेनिक मटेरियल है, ठीक है, तो उसके अंदर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट डालोगे ना, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, तो ये इसके साथ में अच्छा बॉन्ड बनाता है, मतलब तब ये इसका हाथ छोड़ के इसका हाथ पकड़ लेगा, ठीक है। तो वही कहते हैं सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड में। तो बच्चा ये सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड का मैंने एक फनल लिया है, ठीक है, इसको बोलते हैं सेपरेटिंग फनल। क्या बोलते हैं बच्चा इसको, सेपरेटिंग फनल, सेपरेटिंग फनल। अब ये सेपरेटिंग फनल करता क्या है, तो ध्यान से देखिएगा सेपरेटिंग फनल क्या करता है। अब देखिए, मान लीजिए, एक मिनट, ठीक है, मान लीजिए आपका, अ, ये इसमें आपका एक्वस लेयर है और ऑर्गेनिक लेयर है, मतलब एक्वस और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या है यहाँ पे मिक्स है। यहाँ पे क्या मिक्स किया हुआ है, एक्वस लेयर है प्लस इसी में आपका ऑर्गेनिक लेयर मिक्स है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या है उस एक्वस लेयर में मिक्स है। अब मुझे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को अलग करना है, तो मैं क्या करूंगा, इसको टैप ओपन करूंगा और इसमें बहुत सारे क्या डालूंगा, ऑर्गेनिक कंपा-, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट डालूंगा। क्या डालूंगा, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ठीक है। जैसे बच्चा इस ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को मैं इसमें डालूंगा तो एक्वस लेयर की, एक्वस लेयर अलग लेयर बनाएगा और ऑर्गेनिक लेयर अलग बनाएगा। तो आपको ये दो कलर यहाँ पे दिख रहे होंगे, आपको ये दो कलर यहाँ पे दिख रहे होंगे। So that is your aqueous layer नीचे वाला, और ऊपर वाला आपका क्या हो गया, ऑर्गेनिक लेयर हो गया। क्या हो गया आपका, ऑर्गेनिक लेयर, ठीक है। देखो ऑर्गेनिक लेयर आपका हल्का होता है, इसकी डेंसिटी कम होती है इसलिए आपका ऊपर आएगा, और एक्वस लेयर आपका भारी होता है जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है इसलिए वो नीचे आएगा। कभी आपने ऑयल में वाटर डाला है क्या, तो ऑयल आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो गया और वाटर आपका एक्वस कंपाउंड्स हो गया, दोनों के लेयर क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं, डिपेंड ऑन वो डेंसिटी। ओके चलो देखो, जैसे आपने इसमें मिक्स किया तो अब इसको शेक करना शुरू करो, बहुत ही अच्छे से शेक करो। जैसे आप बच्चा इसको बहुत ही अच्छे से शेक करोगे ना, तो जो भी एक्वस में आपका ऑर्गेनिक मटेरियल मिला हुआ है ना, वो इसका हाथ छोड़ देगा, बोलेगा अब मैं तेरा साथ छोड़ रहा हूं, अपनी बस दोस्ती यहीं तक थी, ठीक है। जैसे इसका हाथ छोड़ देगा तो ये क्या करेगा, ये अपने नए नए दोस्त बनाएगा। मतलब मैंने आपको क्या पढ़ाया था कि ऑर्गेनिक मटेरियल ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में बहुत ही अच्छी बॉन्डिंग होती है, दोनों बहुत ही बेस्ट दोस्त होते हैं, ठीक है। तो ये इसके साथ बॉन्डिंग छोड़ के फटाक से क्या करेगा, अपना जो पुराना वाला दोस्त मिलेगा, ठीक है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट वाला, वो उसके साथ बॉन्ड बना लेगा। तो ध्यान सुनो, इसमें जो आपका ऑर्गेनिक मटेरियल रहेगा वो ऑर्गेनिक मटेरियल मिलके बच्चा इस ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में जो मैंने अभी डाला उसमें जाके क्या हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो सारा कंपाउंड, सारा ऑर्गेनिक मटेरियल, सारा ऑर्गेनिक, अ, सॉलिड पार्टिकल्स इस ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में मिक्स हो जाएगा। अब मिक्स हो गया तो मैं क्या करूंगा, टैप ओपन करूंगा, नीचे बीकर रखूंगा और सारा, और ध्यान सुनो बच्चा, सारा जो एक्वस है, अब जिसमें से ऑर्गेनिक मटेरियल निकल चुका है, कहाँ ऑर्गेनिक मटेरियल निकल के कहाँ चले गया, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ये सारा मटेरियल को मैं क्या करूँगा, इसके थ्रू निकाल लूँगा। और उसके अंदर क्या आ गया तुम्हारा ऑर्गेनिक मटेरियल, ऑर्गेनिक मटेरियल भी और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट भी है, ठीक है। अब ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को आप कैसे अलग करोगे, तो डिस्टिलेशन के थ्रू डिस्टिलेशन करोगे, आपका ऑर्गेनिक सॉल्वेंट अलग हो जाएगा उड़ के, और ऑर्गेनिक मटेरियल नीचे आपके राउंड बॉटम फ्लास्क में क्या हो जाएगा, बच जाएगा। इसी टेक्निक के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, चीजों को सेपरेट करते हैं। इसी टेक्निक के थ्रू हम चीजों को क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। इसी को बोलते हैं सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड। क्या बोलते हैं इसी को, सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड। बच्चा बच्चा मजा आना पढ़ने के लिए, ठीक है। कुछ नहीं है, एक्वस कंपाउंड में वाटर जैसे मॉलिक्यूल्स में आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आ जाते हैं जिसके बॉन्ड अंदर अच्छी बॉन्डिंग नहीं होती। अब हमें दोनों को अलग करना है। ऑर्गेनिक जो सॉल्वेंट, ऑर्गेनिक जो कंपाउंड होता है उसकी बॉन्डिंग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में बहुत अच्छा होता है। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट मतलब एसीटोन हो गया, बेंजीन हो गया, ठीक है, मिथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल, सब कुछ आपका ऑर्गेनिक मटेरियल है। ये थीनर हो गया, उसको उसमें डालोगे तो जो ऑर्गेनिक मटेरियल रहेगा वो उस ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में बहुत ही अच्छा बॉन्डिंग बनाएगा, एक्वस को छोड़ देगा, ठीक है। अब एक्वस को छोड़ दिया तो एक्वस को मैं टॉप, नोजल खोलूँगा, निकाल लूँगा, और ऑर्गेनिक में तुम्हारा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट और ऑर्गेनिक मटेरियल दोनों है, इसको डिस्टिलेशन से अलग कर लो। चलो ठीक है, अब कंसेप्ट आपको कट टू कट क्लियर कराया, पर लिखा के कौन देगा, मैं दूँगा, ठीक है। चलो देखते हैं क्या क्या पॉइंट्स हमें लिखने हैं। तो पहले लिखते हैं सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन, लिख लिया बच्चा। चलो पहला पॉइंट्स लिखो कि when the organic substance present in the aqueous solution it can be extracted by shaking with organic solvent in which the substance is more soluble. तो आपको क्या करना है बच्चा, आपको कुछ नहीं करना है, इसमें वही लिखा हुआ है कि अगर आपका ऑर्गेनिक सब्सटेंस प्रेजेंट है एक्वस सॉल्यूशन में, एक्वस मीडियम में, तो आपको ऑर्गेनिक सॉल्वेंट डालना है, उसको बहुत ही अच्छे से सेक करना है, और जैसे आप सेक करोगे तो जो आपका ऑर्गेनिक सब्सटेंस रहेगा वो आपके ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में क्या हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। अगला point, the organic liquid is miscible with water and able to form two layer. मैंने इनमिसिबल, इनमिसिबल मतलब दोनों एक दूसरे में डिसॉल्व नहीं होते, ना ही ऑर्गेनिक वाला एक्वस में डिसॉल्व होगा, ना ही एक्वस वाला ऑर्गेनिक में, ठीक है। तो ये दोनों इनमिसिबल होते हैं, इसलिए दो लेयर फॉर्म होते हैं। आपने ऑयल और वाटर के दो लेयर देखे होंगे। अगला point, the aqueous phase is get extracted in the organic phase, ठीक है। अब एक्वस फेज को ऑर्गेनिक फेज से आप क्या कर सकते हो, एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। क्यों एक्सट्रैक्ट करोगे, क्योंकि जो एक्वस फेज में जो ऑर्गेनिक मटेरियल था वो तो सब ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में चलेगा। यही पॉइंट यहाँ पे कि uh, on shaking for a few times with the small volume, the organic phase most of the, uh, solute get expected into the extracted रहेगा, extracted into the organic phase, ठीक है। जैसे आप बहुत ज्यादा उसको शेक करते हो तो बहुत सारा जो ऑर्गेनिक मटेरियल्स है उसको हम लोग क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, और वो एक्सट्रैक्ट होके कहाँ चले जाता है, ऑर्गेनिक फेज में चले जाता है, ठीक है। अगला point, the organic solvent is then remove by distillation and the solute is collected, ठीक है। उसके बाद जैसे आप डिस्टिलेशन लगाओगे तो सारा हीट करोगे, डिस्टिलेशन से लिक्विड अलग हो जाएगा और नीचे आपके सॉल्यूट्स मिल जाएँगे, ठीक है। नीचे आपके सॉल्यूट्स क्या हो जाएँगे बच्चा, मिल जाएँगे। And The solvent extraction process is important for health clean separation in the short term span. ठीक है, हम इसको short term, short term life के लिए, मतलब बहुत, अ, चीजों को बहुत जल्दी जल्दी एक्सट्रैक्ट करने के लिए ना इंडस्ट्री वगैरह में ये प्रोसेस बहुत ही तगड़ा अपनाया जाता है। ठीक है बच्चा, ठीक है, चलो ये सबको क्लियर हो गया। ओके, सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन क्या है, ठीक है, चलो अगला, अगला टॉपिक है हमारा कि, अ, कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन क्या होते हैं। व्हाट इज कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन? ठीक है, कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन का ही एक पार्ट है, जहाँ पे ना हम सॉल्वेंट को वेस्ट नहीं करते, तो ऐसा कुछ असेंबली लगाते हैं। देखो यहाँ पे आपका सॉल्वेंट है, ठीक है, ये हीट हो रहा है, ही मतलब सॉरी ये सॉल्वेंट है, ठीक है, इसी के ऊपर डिस्टिलेशन चेंबर भी लगा हुआ है, और इस डिस्टिलेशन चेंबर के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, सॉल्वेंट को एक्सट्रैक्ट करते हैं। चलो मैं बताता हूँ कैसे करते हैं। देखो कभी-कभी क्या होता है कि जो आपका ऑर्गेनिक मटेरियल होता है ना, ऑर्गेनिक मटेरियल, ध्यान सुनो, जो आपका ऑर्गेनिक मटेरियल होता है जो एक्वस में डिसॉल्व हुआ है, वाटर में डिसॉल्व हुआ है, तो ये इसके साथ ना कभी-कभी दोनों बहुत ही अच्छे बॉन्डिंग बनाते हैं। तो जैसे आप ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को डालते हो, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को डालते हो, तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ना इसमें से ऑर्गेनिक मटेरियल को निकाल नहीं पाता। मतलब ऑर्गेनिक मटेरियल और एक्वस के बीच में ना थोड़ी बॉन्डिंग अच्छी हो जाती है, किसी किसी मॉलिक्यूल्स के बीच में ऐसा होता है, तो ये इसको उतने अच्छे से नहीं निकाल पाता है। ठीक है, तो हमें एक बार डाल के शेक करना पड़ता है, थोड़ा सा आ जाता है उसमें, वापस से एक्वस को निकाल लेना पड़ता है, फिर से एक्वस को डालना पड़ता है क्योंकि उसमें ऑर्गेनिक मटेरियल भी पूरी अच्छे तरीके से नहीं निकलता, निकला हुआ, फिर से ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को डालना पड़ता है, फिर से शेक करना पड़ता है। मतलब हम कई बार ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को डाल डाल के, डाल डाल के एक्वस में से ऑर्गेनिक मटेरियल को निकाल लेते हैं, क्योंकि बार बार ऐसा करोगे तो वो उसके साथ छोड़ के ऑर्गेनिक मटेरियल के, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के साथ में चले जाते हैं। तो वही होता है कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन कि हम बार बार करते हैं ऐसा। If the solute is less soluble in organic phase, जब आपने ऑर्गेनिक फेस डाला तो पर भी सॉल्यूट उसमें सॉल्युबल नहीं हो रहा है, सॉल्यूट एक्वस लेयर में ही रह रहा है, नहीं पीछा छोड़ रहा है, बहुत ही मुश्किल से पीछा छोड़ रहा है, then the continuous extraction is used. In this process, some amount of organic solvent is used repeatedly for extraction. तो बार-बार हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट डालते हैं, बार-बार शेकिंग करते हैं और ये प्रोसेस कई बार हमें रिपीट करना पड़ता है। उसके बाद इस टेक्निक को यूज करने के लिए हम यहाँ पे डिस्टिलेशन चेंबर भी लगाते हैं। ठीक है, क्यों लगाते हैं? ताकि large amount of organic solvent हमारा वेस्ट ना हो। ठीक है, ये रहा डिस्टिलेशन चेंबर, जहाँ पे हम क्या करते हैं, हीटिंग करते हैं, और हीटिंग करने से क्या होता है, देखो हीटिंग करने से इसमें मान लो एक्वस भी और ऑर्गेनिक भी है, तो हीटिंग करोगे तो क्या हो जाएगा, देखो ये आपका ऊपर जाएगा, ठीक है, दोनों के दोनों ऊपर जाएँगे, दोनों के दोनों ऊपर जाएँगे। हो सकता है आपका ऑर्गेनिक लेयर यहाँ पे भारी हो तो एक्वस लेयर ऊपर ही रह जाएगा और ऑर्गेनिक लेयर वापस से नीचे आ जाएगा और यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो एक्वस लेयर अलग हो जाएगा और ऑर्गेनिक लेयर यहाँ से क्या हो जाएगा आपका कलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा अलग प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग सेपरेटिंग फ्लास्क के ऊपर ही क्या लगाते हैं, डिस्टिलेशन चेंबर लगा देते हैं। ठीक है, इसके थ्रू क्या करता है, जैसे आप हीट करोगे तो एक्वस और ऑर्गेनिक दोनों जाएँगे स्टीम बन के ऊपर, जैसे स्टीम बन के ऊपर जाएँगे बच्चा तो एक्वस लेयर, एक्वस लेयर आपका हल्का अगर रहेगा इन केस में, कभी-कभी किसी केस में, तो वो ऊपर हो जाएगा ऊपर ही रह जाएगा और ऑर्गेनिक लेयर नीचे चले जाएगा। नीचे जाएगा तो यहाँ पे एक और पाइप कनेक्ट है तो यहाँ से आ जाएगा। हो सकता है इसके साथ में एक्वस लेयर भी आ जाए, वापस से हीट होगा, वो वापस से कलेक्ट कर लिया जाएगा। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है? तो ये होता है कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन, जहाँ पे आपका एक्वस मॉलिक्यूल्स अगर ऑर्गेनिक मटेरियल को नहीं छोड़ रहा है तो बार बार हमें ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स डाल डाल के उसको शेक करके निकालना पड़ता है। क्या करके, क्या करना पड़ता है? निकालना पड़ता है। सो बच्चों क्लियर है, सबको समझ रहा है ना कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन क्या? बहुत ही छोटा सा पार्ट है, ठीक है, सेपरेटिंग डिस्टिलेशन का ये सेपरेटिंग का ही पार्ट है ये। ओके, चलो अगला one of the most topic देखेंगे, that is our chromatographic technique. ठीक है, ध्यान से देखना बच्चा, ये क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स क्या होती है, बहुत ही ध्यान से देखना क्रोमेटोग्राफी टेक्निक क्या होती है। देखो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक के टेक्निक में हम यूज करते हैं, यूज क्यों करते हैं, use to separate the component of the mixture and also purify. Chromatography technique ही की मदद से, की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी दो या तीन कंपोनेंट ऑफ मिक्सचर को ना सेपरेट कर सकते हैं, कलर वाइज सेपरेट करते हैं। मैं सब कुछ बताऊंगा, बस यहाँ पे आपको ध्यान देना है, बिल्कुल ध्यान से मेरी तरफ देखना है। तो क्रोमेटोग्राफी का मतलब आपको पता चल गया है थोड़ा सा कि यार क्रोमेटोग्राफी टेक्निक के अंदर ना अगर हमारे दो तीन कंपोनेंट मिक्स हो गए, ठीक है, चलो एक NaCl mix हो गया, शुगर मिक्स हो गया, सुक्रोज मिक्स हो गया, तो इसको ना हम सेपरेट कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं। कैसे अलग कर सकते हो? तो पहले बच्चों हम देखेंगे कि क्रोमेटोग्राफी होता क्या है। तो क्रोमेटोग्राफी, क्रोमा, क्रोमा मीनिंग होता है कलर और ग्राफी का मतलब होता है राइटिंग। मतलब कुछ कलर पैटर्न आते हैं जिसकी वजह से ही हमें, हम क्या कर सकते हैं, मिक्सचर्स को अलग कर सकते हैं। मतलब क्रोमेटोग्राफी में सेपरेशन तो करेंगे लेकिन कलर की हेल्प से करेंगे। किसकी हेल्प से करेंगे? कलर। कलर हमें नहीं लाना है, कलर वहां पे आता है। कलर वहां पे क्या होता है बच्चा, आता है, जैसे हम सेपरेशन करते हैं। ठीक है, सब कुछ डाउट क्लियर होगा, लेकिन बस आपका यहाँ पे ध्यान दीजिए। तो एक चीज आपको बच्चा यहाँ पे पता चल गया कि क्रोमेटोग्राफी में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली सेपरेशन करते हैं। किसका सेपरेशन करते हैं? कंपोनेंट्स का। अगर हमारे दो कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट आपस में मिक्स हो गए तो उसको सेपरेट कर सकते हैं, या फिर अगर हमारे कंपोनेंट में कोई इंप्योर चीज मिक्स हो गई हो तो उसको भी हम लोग क्या कर सकते हैं, प्योर कर सकते हैं। जैसे आपके NaCl के सॉल्ट में अगर स्ट्रॉन्शियम क्लोराइड का सॉल्ट मिक्स हो गया तो वो तो इंप्यूरिटीज है स्ट्रॉन्शियम क्लोराइड, हम खा सकते हैं क्या? नहीं। NaCl हम खा सकते हैं, तो उसको भी हम लोग हेल्प कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं दिस क्रोमेटोग्राफी टेक्निक की हेल्प से। ठीक है, अब ध्यान से सुनो, इस क्रोमेटोग्राफी टेक्निक का यूज किया गया था पहली बार separation of colour components found in a plant. Plant के अंदर ना अलग अलग कलर्स, पिगमेंट्स फाइंड आउट करने के लिए इस क्रोमेटोग्राफी टेक्निक का यूज किया गया था 1903 में। And this technique is similar to the solvent extraction method. जैसे आप सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड में चीजें यूज करते हो ना, बार बार ऑर्गेनिक डालते हो, चेक करते हो, सेपरेट होता है, वैसे कुछ सिमिलर टाइप का ये क्रोमेटोग्राफी टेक्निक भी है। वैसे कुछ सिमिलर टाइप का आपका क्या है, क्रोमेटोग्राफी टेक्निक भी है। आई थिंक आपको क्रोमेटोग्राफी के बारे में धीरे धीरे कुछ चीजें क्लियर हो रही होंगी कि यहाँ पे कलर की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, चीजों को सेपरेट कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं, प्यूरिफाई कर सकते हैं, यही सारी चीजें यहाँ पे होंगी। ओके, चलो फटाफट देखते हैं कि क्रोमेटोग्राफी क्या है, और इतना तो आपको क्लियर हो चुका है। आगे देखते हैं, देखो ये है क्रोमेटोग्राफी टेक्निक जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रहा हूं। ये है वॉटमैन फिल्टर पेपर, ये आपका जार है, और जार के अंदर, जार के अंदर मैंने कुछ लिक्विड्स लिया हुआ है। बस आपको पूरा ध्यान यहाँ पे देना बच्चा, और कट टू कट एक एक चीज मैं यहाँ पे क्लियर कर दूंगा क्रोमेटोग्राफी के बारे में। चलो।
चलो ध्यान से सुनो बच्चा, क्रोमेटोग्राफी टेक्निक अब मैं बताने जा रहा हूं, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो ये देखिए आपका जार है और जार के अंदर एक लिक्विड्स है और यहाँ पे एक पेपर रखा हुआ है, ठीक है। ये वॉटमैन फिल्टर पेपर होता है, ठीक है। ये दो चीजें यहाँ पे कॉमनली यूज हो रही हैं। तो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक में एक फिल्टर पेपर यूज होता है, ठीक है, जो कि एज अ हमारा स्टेशनरी फेज होता है। क्या होता है बच्चा हमारा ये स्टेशनरी फेज, ये जरूरी नहीं फिल्टर पेपर ही हो, ठीक है, कुछ ऐसी चीजें भी हो सकती है जैसे सिलिका जेल वगैरह भी होता है, कई जगहों पे ये यूज होता है, पर उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा। बस आप देखिए कि ये जो फिल्टर पेपर है बच्चा, ये एज अ हमारा कहलाता है स्टेशनरी फेज। क्या कहलाता है? स्टेशनरी फेज, ठीक है। और इस जार में जो लिक्विड हम लोग यूज करते हैं इसको बोलते हैं मोबाइल फेस। क्या बोलते हैं इसको? मोबाइल फेस, ठीक है। अब ये स्टेशनरी फेज और मोबाइल फेज क्यों यूज करते हैं, तो चलो हम देखते हैं। पहले आपको ये चीज क्लियर हुआ स्टेशनरी फेज और मोबाइल फेज, ठीक है। क्रोमेटोग्राफी में दो तरीके के कंपोनेंट्स यूज करते हैं, एक हम स्टेशनरी फेज यूज करते हैं, दूसरा क्या यूज करते हैं बच्चा, मोबाइल फेज यूज करते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, ये जो आपका स्टेशनरी फेज है, ठीक है, स्टेशनरी फेज के ऊपर ही बच्चा मान लो हमारे पास कोई, अ, बीकर या फिर कुछ है और इसमें अलग-अलग तरीके के क्या है लिक्विड्स ऐड किए गए। एक, एक लिक्विड ये हो गया, ठीक है, दूसरा लिक्विड्स ये हो गया, ठीक है, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग टाइप के लिक्विड्स को क्या किया गया, ऐड किया गया, कंपोनेंट टू और मोर कंपोनेंट्स को ऐड किया गया। तो हम क्या करते हैं, स्टेशनरी फेज के ऊपर बच्चा, स्टेशनरी फेज के ऊपर एक लाइन मारते, पहले एक सेंटीमीटर ऊपर लाइन मार दिया। अब कैपिलरी की हेल्प से इस लिक्विड्स को निकालते हैं और बीच में क्या करते हैं, एक स्पॉट देते हैं। यहाँ पे बीच में क्या करते हैं, एक स्पॉट देते हैं, ठीक है। ये मैंने लिक्विड यहां से निकाला कैपिलरी की हेल्प से और यहां पे क्या दे दिया, एक स्पॉट, एक हल्का सा आपको स्पॉट देना है, ठीक है। अब इस स्टेशनरी फेस को आपको लेना है और इस जार में क्या करना है, प्लेस करना है। तो बच्चा आप इसको जैसे इस जार में प्लेस करोगे ना, एक मिनट, आप जैसे इसको जार में यहाँ पे प्लेस करोगे, ठीक है, आप जैसे इसको इस जार में क्या करोगे, प्लेस करोगे, तो देखो जैसे आप इसको इस जार में प्लेस करोगे तो यहाँ पे ना लिक्विड होता है। क्या होता है यहाँ पे, लिक्विड होता है। अगर आपने एक सेंटीमीटर ऊपर लाइन नहीं खींची होगी तो ये जो है डॉट मारा हुआ है, ये इस लिक्विड में क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा, मतलब लिक्विड में चले जाएगा, ठीक है, जो कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अब ध्यान से सुनो, कुछ टाइम बाद क्या होगा, कैपिलरी एक्शन होगा यहाँ पे और ये वाटर ऊपर की साइड क्या होगा, मूव होना शुरू हो जाएगा। तो जैसे ये वाटर बच्चा ऊपर की साइड मूव होना शुरू होगा, ध्यान सुनो, जैसे ये वाटर ऊपर की साइड क्या होगा, मूव होना शुरू होगा, तो depending on what ability of filter paper and mobile phase, ये इस स्पॉट को ना धीरे धीरे ऊपर लेके बढ़ना शुरू करेगा। अब इस स्पॉट में अलग-अलग तरीके के मिक्सचर्स प्रेजेंट है, तो हो सकता है कुछ मिक्सचर जो हो बच्चा, कुछ मिक्सचर जो हो इस मोबाइल फेस के साथ में क्या हो सके, धीरे धीरे ऊपर के साइड भागना शुरू करे, तो आपको कुछ स्पॉट यहां पे मिलेगा, ठीक है, कुछ स्पॉट मान लो आपका लिक्विड यहाँ तक रन कर गया तो आपको क्या मिलेगा, कुछ स्पॉट यहाँ पे मिल सकता है, कुछ स्पॉट यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है, कुछ स्पॉट यहाँ पे मिल सकता है, और कुछ स्पॉट ये जो तीसरे वाले का है, कुछ स्पॉट आपको यहाँ मिल सकता है, ठीक है, depending upon their what ability of mixture, किसके साथ में ज्यादा अट्रैक्शन कर रहा है और किसके साथ में वीक अट्रैक्शन कर रहा है। अब ध्यान सुनो, अगर ये इस लिक्विड के साथ में अच्छा बॉन्ड बनाएगा तो लिक्विड लेके उसको बहुत ही ऊपर तक जाएगा, लेकिन इसमें मैंने तीन लोगों को मिक्स किया तो हो सकता है दूसरा वाला इस पेपर के साथ में अच्छा बॉन्ड नहीं बना रहा हो या फिर इस लिक्विड के साथ में अच्छा बॉन्ड, अ, नहीं बना रहा हो तो हो सकता है वो रुक जाएगा। कोई हो सकता है पेपर के साथ में बहुत ही अच्छा बॉन्ड बना रहा हो, ठीक है, वॉटमैन फिल्टर पेपर के ऊपर, तो वो इधर ही तक पहुँच पाएगा क्योंकि लिक्विड उसको लेके जाएगा तो पेपर के जो मॉलिक्यूल्स रहेंगे, पेपर के अंदर के जो, जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं वो इस मिक्सचर्स को ऊपर बढ़ने ही नहीं देंगे, ठीक है। तो depending on their what ability of mobile phase and stationary phase, इसमें जो तीनों जो आएँगे वो तीनों की तीनों क्या हो जाएँगे बच्चा, सेपरेट हो जाएँगे। यही होता है क्रोमेटोग्राफी के अंदर, ठीक है, यही होता है किसके अंदर, क्रोमेटोग्राफी के अंदर। तो बच्चा I think ये बेस्ट वे एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, जो मैंने आपको दिया है। अब मोबाइल फेज के बारे में बात कर लेते हैं कि बार बार मैं मोबाइल फेज बोल रहा हूँ, पर ये मोबाइल फेज होता क्या है। तो बच्चा मोबाइल फेज आपका एक सॉल्वेंट होता है, मिक्सचर्स ऑफ सॉल्वेंट भी हो सकता है, आप वाटर भी ले सकते हो, कई बार इसमें ऑर्गेनिक सॉल्वेंट भी यूज किया जाता है लाइक एसीटोन और इथेनॉल को मिक्स करके यूज किया जाता है, कई बार पेट्रोलियम ईथर यूज किया जाता है। ऐसा सॉल्वेंट लिया जाता है जो इस स्पॉट जो आप ले रहे हो उसके लिए सूटेबल हो, तो वही लोग लेके इसको क्या करते हैं, ऊपर बढ़ते हैं। और आप देख रहे हो मैंने तीन चीजों को मिक्स किया था और तीनों क्या हो गए यहाँ पे सेपरेट हो गए, तो मुझे पता चल गया कि इसमें तीन कंपोनेंट ऑफ मिक्सचर्स क्या है, प्रेजेंट है। इसी को बोलते हैं बच्चा क्रोमेटोग्राफी टेक्निक। इसी को क्या बोलते हैं बच्चा, क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स। क्लियर है? चलो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स तो मैंने बता दिया, तो चलो फटाफट इसके कुछ पॉइंट्स भी रीड आउट कर लेते हैं। तो in chromatography we use two phases for separation. कौन कौन से दो फेजेस है बताओ, बताओ फटाफट। पहला है स्टेशनरी फेज और दूसरा बच्चा क्या है बताओ, मोबाइल फेज, ठीक है। स्टेशनरी फेज दिखाया था मैंने, वॉटमैन फिल्टर पेपर है जो एक रुका हुआ सब्सटेंस और मोबाइल फेज भागता हुआ सब्सटेंस है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इन स्टेशनरी जब ये क्रोमेटोग्राफी होता है तो क्या होता है, in this techniques it based on what difference rate at which component in the mixtures moving through stationary phase under the influence of, uh, uh, under the influence of mobile phase. अब देखो जो आपका मिक्सचर्स होता है वो या तो स्टेशनरी फेज के हिसाब से मूव करेगा या तो मोबाइल फेज के हिसाब से मूव करेगा, लेकिन वो मूव तो करेगा ही। अगर आपने जो स्पॉट मारा है वो मोबाइल फेज के साथ में अच्छा बॉन्ड बनाता है तो मोबाइल फेज उसको लेके बहुत ही ऊपर तक जाएगा, लेकिन अगर स्टेशनरी फेज के साथ में अगर बॉन्ड बनाता है तो स्टेशनरी फेज क्या करेगा, उसको होल्ड कर देगा, थोड़ा रुक रुक के ऊपर जाएगा, ठीक है। चलो अगला पॉइंट है, first the mixtures of the component is loaded at the one end of the stationary phase. अब देखो मैंने लिया था वॉटमैन फिल्टर पेपर के ऊपर मिक्सचर्स को लोड किया था, एक स्पॉट मारा था, then Then and again the pure solvents और the mixtures of the solvent is allowed to move over the stationary phase. उसके बाद मैंने क्या किया था, वॉटमैन फिल्टर पेपर को जार में डाला था, उसके अंदर मोबाइल फेज था। अब मोबाइल फेज को मैंने अलाउ किया कि फटाफट वो इस स्पॉट को लेके भागे, कितना ऊपर तक जा सकता है, ठीक है। चलो, depending upon their relative affinity of the components toward the stationary phase and the mobile phase, ठीक है, they remains on the surface of the stationary phase और move along the mobile phase and gradually separate, ठीक है। उस अब कंपोनेंट्स जो मैंने स्पॉट मारा उसकी एबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो स्टेशनरी फेज से जुड़ के वो धीरे-धीरे ऊपर जाए या मोबाइल फेज के साथ में मिलके फटाफट ऊपर जाए। तो जैसी उसकी एबिलिटी रहेगी बॉन्ड बनाने की, वो उसके साथ में मिलके क्या करेगा, फटाफट ऊपर की तरफ भागेगा। और जिस मिक्सचर्स में अच्छा बॉन्डिंग होगा मोबाइल फेज के साथ में, वो फटाफट ऊपर जाके स्पॉट बनाएगा। जो मोबाइल फेज के साथ में बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा, बहुत ही स्लो करेगा, उसका थोड़ा और आएगा। जो और बॉन्ड नहीं बना पाएगा मोबाइल फेज के सामने, उसका नीचे ही स्पॉट आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो ऊपर भाग ही नहीं पाएगा जितना ऊपर मोबाइल फेज भाग गया रहेगा। ओके, क्लियर है सबको, सब कुछ चीजें पता चल रही है यहाँ पे। चलो, अब ये जो टॉपिक्स है, stationary phase can be solid और लिक्विड। अब मैंने तो यहाँ पे स्टेशनरी फेज कैसा लिया था, सॉलिड लिया था, वॉटमैन फिल्टर पेपर था, वो आपका सॉलिड भी हो सकता है और वो आपका क्या हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है। Depending upon their stationary phase chromatography is classified on the two type. वो सॉलिड होगा तो किसके अंदर स्टडी करेंगे और लिक्विड्स लेंगे तो किसके अंदर स्टडी करेंगे, ये हम लोग देखेंगे। तो बच्चा एक जो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक हम लोग पढ़ेंगे एडजॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी, और दूसरा हम लोग पढ़ने वाले हैं पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी। सो आज के वीडियो के लिए बच्चों इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर्स को खत्म करेंगे और इस दोनों टॉपिक को बहुत ही धमाके, धमाकेदार अंदाज से देखेंगे। सो बच्चा आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं, प्लीज इस चैनल पे कमेंट बॉक्स है तो कमेंट्स करिएगा और बताइएगा। And thank you for watching this video and please do subscribe A to Z practicals. Thank you.